हेलो फूड़ीज वेलकम टो मैं लाइफ इस कोकिंग तो आज हम चू रैसिपी बनाने वाले हैं वह सूरत की बड़ी फेमस है वह है सूती सरसिया खाजा तो इसे बनाना थोड़ा से टिकी है पर हम इसे हो सके अतना इसी बनाएंगे तो इसके लिए हमने लिया है मैंदा ओइल हल्दिंग काली मिर्ज पावडर बेकिंग सौड़ा और नमक तो आई हम शुरू करते हैं बनाना तो फॉस्ट फॉल हम बावल में बन फूद कप ओईल देंगे तो यह आपको मेजरोमेंट करना है या मेजरोमेंट ना कर पाएं तो ऐसे कोई भी कप ले लीजिए और जितना हमने ओईल लिया उतना ही हमें पानी यानि बन फॉद कप पानी लेना है दोनों मिक्स करेंगे बन फॉर्टी स्पून हम इसमें डालेंगे बेकिंग सौड़ा और रावंड टू तो त्री टेबल स्पून डालेंगे हम इसमें मैंजा तो इसे हम एक ही डाइरेक्शन में से अ तो वापस में इसमें मेंदा डालेंगे राउंड त्री टेबल स्पून वन फॉर टेबल स्पून हर्दी हाफ टेबल स्पून काले मिर्श का पाउडर तो यह बहुत स्पाइसी होता है पर आप इसमें अपने हिसाब से काले मिर्श का पाउडर काम स्याधा कर सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे नमग पिर से हम इसे एक साब अच्यसाई से मिलाती होई और आटा गुंद लेंगे हम हम इसमें हमाराह सारा मेंदा डाल देंगे तो हमने एक बड़ा कौप जो मेंदा लिया था वह अ stimulating कि अ अपको इतने जरूर पड़े इसमें मैंदा डालते जाहें तो यह बी उतना सक्ताइब अटा ऐसा नहीं गुंदा हमें शॉफ्ट रखना है पर इतना भी नहीं तो मैंदा डालेंगे ताप इसा डालते जाहें और आटा गुंते जाहें तो नौर्मिल हमें रोटी के जैसा आटा होता है गुंदा हो उससे थोड़ा सा सकत ऐसा रखना है तो ऐसे थोड़ा थोड़ा डालिए एक साथ ना डाल दीजिए सारा तो हमारा आटा आप देख सकते हैं गुंदकर रैडी है हमें एक बड़ा कुट मेंदा इसमें चला गया है और ऐसा हमें रखना है और इसे अब हम अच्छे से तीन से चार मिनीट ऐसे अच्छे से मुसलना है अब हम इसे ताकर अच्छे से आधे खंटे के लिए रैस देंगे तो यह बहुत इंपर्टेंट है आपको आधे खंटे के लिए रैस देना ही है तो आधा खंटा हो चुका है इससे हम देख लेंगे और अब हम आगे की प्रोसेस करेंगे तो पहले तम इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे तो अब हम इसके एक की माप के तीन हिस्से करेंगे हम तो ऐसे हम इसे तीन हिस्सों में बाट लेंगी तो आप देख सकते हमने तीन हिस्टे कर लिये हैं अब हम क्या करेंगे इसमें से कोई भी एक ऐसे लुई ले लीचे और अब हम इस लुई में से ली हुई यह से छोटी-छोटी लुई आवार बना लेंगे ऐसे कि आज़ने दू सकते हैं और बाकी के दूरण में हमारे पास insult है अपी तीसे हम्हें सेरख न भी रखना है इसके हमें लुई या करने ही बनानी है हमें सिर्फ एक हिस्सी चोटी-्छोटी लुया बना लेनी है अब हम इसमें भूंत पूंच कंपानी डालेंगे या मुदन हाँ जाये कृष्ष्वvार is १ाल ऐसे बाद में हम इसमें हमाहरी लुया डालेंगे तोभी हमारी बनाई है इसमें डाल देंगी और अब इसे अच्छे से पानी के साथ मिक्स करते जाना है और एक दम ड्राइब हो जाए हमारा आठना वैसा बनाना है तब देख सकते हैं वापस से ब्राइब हो चुका है जो पानी सारा था उसमें अच्छे से मिला दिया है और इसने सारा सोग कर लिया है तो अब हमें इसे हमारे दूसरे आठे के साथ मिक्स कर देंगे इसमें डाल देंगे तो आपको लग रहा होगा कि यह रेड क्यों है विकोज हमने इसमें बेकिंग सोडा डाला हुआ है इसकी वज़े से असा हो गया है तो अब हम तीन वाटे को अच्छे से साथ में फिर से एक बार अच्छे से मिला लेंगे और हम इसमें गरम गरम ही यह आठा है वो डालना है अब हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे यह ङुस्के है अमने अच्छे से मिक्स को लिए दिख सकते हैं पहले शार्टा लग रहा है अब हम इसमें से खाजा बनाएंगी तो अब हम इसमें से एक छोड़ी सी लूई लेंगी आप मैं यह मैं यह ज्लाओ अब हम इस एसा हातों से यह दबाते जाएंगे तो आप चाहें तो इसे बेल भी सकते हैं और इसे मीडियम थीक हम ऐसा खाशा बना लेंगे तो यह रेडी हैं अब हम इसमें क्या करेंगे बेलन लेंगे और इसमें ऐसे छोटे-छोटे हॉल बना लेंगे अब देख चुबते हैं यह अब रेडी है इसे हमें एक साइट ले लेंगे तो हमने दूसरी लूई ले ली है इसे प्यों मातों से फेला लेंगे असे तो क्या आप बेलन ना होते हैं तो आथ उसी भी बना सकते हैं आप देख सकते हैं ऐसे कर लीचिए इसे हम हमारे सारे काज़ बना लेंगे तो हमारे गजा हमने बेल कर अब चाहें तो हाथों से बना सकते हैं अब थोड़े हाथों से थोड़े बेल बनाए हुए हैं तो अब हम उसे फ्राइब कर लेंगे तो ऑईल हमने गरम कर लिया हैं बहुत ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए तो अब हम इसमें हमारी खाज़ा डाल देंगी इसम अच्छे से अब बलोओ फ्रेम पर फ्राइब होने देंगे गोल्डन अट कि आष सब जोड़े हैं नीकाल लेंगे हैं दूसरे आम भलब कर लेंगी तो इसम एकदम बलोओ फ्रेम पर अच्छे से प्राइब करना हैं तो यह भी हो चुके हैं इस निकाल लेंगें अपर आसि हम सारे हमारे खाजा फ्राइब हुझ जुकी है और इसे अमने प्लेट में निकाल लिया है और इसे आम रस या नेमू के साथ कह सकते आप पर देख सेपके एमेने तोड भी लिया था तो इसमें परत वाली है यह और यह प्रीस्पी भी है, आप देख सकते हैं तो य कीजिए शेर कीजिए अपने फैंबली और फ्रेंड के साथ और मैं लाइक इस कुकिंग को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू फोर वाचिंग